हेलो एवरीवन, कैसे हैं फ्रेंड्स आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। चलिए आज बात करते हैं हम Spider Plant की। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये Spider Plant है, इसको मैं डिवाइड करके दो प्लांट इसके बनाने वाली हूँ। तो दो पार्ट में मैंने इसको डिवाइड कर लिया है और Spider Plant से हम मल्टीप्लाई करके काफ़ी सारे इसके प्लांट हम बना सकते हैं। छोटे-छोटे इसके बेबी पप्स हमको मिल जाते हैं काफ़ी सारे, तो आप उनको अलग-अलग पॉट में लगा सकते हैं। हैंगिंग बास्केट के लिए तो यह प्लांट काफ़ी अच्छा होता है और इसकी जो रूटिंग होती है वो भी बहुत ज़्यादा नहीं होती है, तो आप इसे किसी भी छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं, आसानी से ये उसमें ग्रो हो जाएगा। तो मैं भी इनको छः इंची के पॉट हैं इन्हीं में लगाने वाली हूँ, तो काफ़ी अच्छा रहेगा ये प्लांटर इनके लिए। तो मैं इनको लगा दे रही हूँ। और मिट्टी आपको पता है कैसे बनानी है, और अपने जो गमले हैं उनमें अच्छे से पहले ड्रेनेज होल करें ताकि हमारा पानी इसमें रुके नहीं और हमारी कोई भी कटिंग या कोई भी हमारा प्लांट जो भी हम लगाते हैं वो उसमें गले सड़े नहीं। तो लगाने के बाद प्लांट को अच्छे से उसे मिट्टी से कवर कर दें ताकि उसकी जो भी रूट्स हैं वो आराम से छुप जाएं। इस प्लांट की केयर करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। इस प्लांट को आप तेज़ धूप में ना रखें, मैंने ये धूप में ही रख रखा था तो थोड़ा सा बर्न हो गया है। तो आप इसे धूप में ना रखें, शेड में आपको उसको रखना है, जहाँ पर थोड़ी ब्राइट लाइट आती हो या एक आध घंटे की सनलाइट आती हो, ऐसी जगह पर आपको उसको रखना है। तो वहाँ पर आपका ये प्लांट एकदम ग्रीन रहेगा। अब बात करते हैं कि हम इसको कौन-कौन सी खाद दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपके पास जो भी खाद अवेलेबल है आप कोई भी खाद इसमें यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप छोटे प्लांट लगा रहे हैं तो मैं तो यही कहूँगी कि आप इनमें फर्टिलाइज़र का यूज़ कीजिए। इससे होगा ये कि जो हमारा प्लांटर है वो ऊपर तक नहीं भरेगा, क्योंकि इनमें स्पेस ज़्यादा नहीं होता है। तो आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। जो छोटे-छोटे मेरे प्लांट्स हैं मैं उनको इसी तरह से जो न्यूट्रिशन देती हूँ। घर में हम दाल चावल बनाते हैं, सब्जियाँ बनाते हैं, तो उनका पानी हम अपने प्लांट में डाल सकते हैं। इससे उनको काफ़ी सारे न्यूट्रिशन मिल जाते हैं, तो काफ़ी हेल्दी रहते हैं हमारे सभी प्लांट। दोस्तों इंडिया में चाय के दीवाने सभी हैं, हर घर में चाय बनती है और चाय बनने के बाद जो चाय पत्ती होती है ज़्यादातर लोग उसको कूड़े में फेंक देते हैं। लेकिन आप ऐसा ना करें, क्योंकि आप उसको भी रीयूज़ कर सकते हैं। और उसको रीयूज़ ऐसे करना होता है कि अगर आप उसमें अदरक डालते हैं तो उसको निकाल कर फेंक दें, अदरक नहीं डालना है। और जो पत्ती है उसको अच्छे से पानी से धो लें और धोने के बाद आप उसको अपने प्लांट में डाल सकते हैं। या फिर आप चाय पत्ती का पानी उबालकर और ठंडा करने के बाद उसे पतला करके अपने सभी प्लांट्स में डाल सकते हैं। ऐसा करने से भी हमारे प्लांट को काफ़ी सारे न्यूट्रिशन मिलते हैं और जो फ्लावर वाले प्लांट होते हैं उनमें फूल भी बहुत अच्छे खिलते हैं। बात करते हैं पानी कितना देना है इस प्लांट को। तो पानी आप इसमें गर्मी में सुबह शाम डाल सकते हैं क्योंकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा पड़ रही है। अगर आपके यहाँ का टेम्परेचर इतना ज़्यादा नहीं है तो आप दिन में एक बार पानी डालें तो भी काफ़ी होगा। इस प्लांट को ज़्यादा धूप नहीं चाहिए होती है तो आप इसे ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर केवल इसको एक आध घंटे की धूप मिले, बाकी आपको उसको शेड में ही रखना है। मैंने इसको धूप में रख रखा था तो थोड़ा सा बर्न हो गया है, लेकिन आप ऐसा ना करें। एक बार आप इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कर लोगे तो आपके पास यह प्लांट सदा बना रहेगा, कभी ख़राब नहीं होगा। थोड़ी सी केयर चाहिए होती है बस हर प्लांट को, इससे ज़्यादा उनको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत हार्डी प्लांट हैं ये, जो भी मैं आपको बताती हूँ सब हार्डी प्लांट हैं। आप थोड़ी सी केयर के साथ इनको सालों साल अपने गार्डन में चला सकते हैं। लेकिन अगर आप इसकी हैंगिंग बास्केट बनाना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि आप कोकोपीट का यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी मिट्टी और उसमें कोकोपीट मिला के अपनी हैंगिंग बास्केट तैयार कर सकते हैं। उससे दो चीज़ें होंगी, एक तो हमारा जो पॉट होगा वो लाइट वेट होगा और दूसरा हमारे प्लांट को अच्छे से मॉइस्चर मिलता रहेगा, उसमें ज़्यादा पानी डालने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए मैंने इनको अब रिपोर्ट कर दिया है पानी डालकर। अब मैंने कुछ दिन के लिए शेड में ही रखूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतनी ही जानकारी। जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए जल्दी ही लौटूंगी नए वीडियो के साथ और दूंगी आपको एक नया अपडेट। तब तक के लिए लेती हूँ आपसे विदा। Bye bye friends, take care.